Hello students, welcome to Get Set Learn Academy once again. तो आज के वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 38 से लेकर 50, पार्ट 5 वीडियो है ये, ठीक है। कौन से चैप्टर से हम लोग बना रहे हैं? Area related to circle, जो कि है आर डी शर्मा का जो पतला वाला बुक है, उसके थ्रू हम लोग पूरा का पूरा MCQ को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपके पास बुक है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ पर आपका प्रैक्टिस भी हो जा रहा है, आप बनाते भी जा सकते हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 38 से। यहाँ है 38, ये स्लाइड इसलिए रखा गया क्योंकि यहाँ पर हम लोग डायग्राम का यूज़ करेंगे। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 38 क्या कह रहा है? In figure 13.21 the area of the shaded region is, ठीक है, 13.21 कहाँ है हमारा फिगर? ये वाला फिगर है, ठीक है। इस फिगर में हम लोग को फाइंड करना है एरिया ऑफ सेक्टर, है ना। तो area of sector is equal to कितना होता है? Pi r square theta by 360। तो पाई हो गया, आर के जगह पर तो 3 रख लेंगे और थीटा के जगह पर 120 रख लेंगे, क्योंकि 180 में से 60 घटाएंगे तो 120 आ जाएगा, जो कि एडजेसेंट एंगल है हमारा, और ये 360 हो गया। तो बारह तीन छत्तीस, तीन से तीन कट गया, यहाँ पर आ गया हमारा 3 पाई इज द आंसर. 3 पाई है ऑप्शन में, हाँ यहाँ पर मेरा ऑप्शन में भी है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 39 सॉल्व करते हैं। In figure 13.22 there are two concentric circle of radius 8 centimeter and 5 centimeter. A sector forms an angle of 60 degree at a common center O. The area of the shaded region is, area of the shaded region. देखिए यहाँ पर फिगर में कुछ मिस्टेक कर दिया है, यहाँ पर ना ये वाला चीज़ नहीं होना चाहिए था, ये पूरा का पूरा हो सकता था। अगर ऐसे ही फाइंड करना तो डायरेक्टली आंसर आ जाएगा, area of the shaded region कितना हो जाएगा, outer minus inner, area of ring find कर देंगे तो ऐसे ही फाइंड हो जाएगा, ठीक है। बट यहाँ ऑप्शन में हमारा नहीं आने वाला है, तो चलिए हम लोग इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। यहीं पर क्या हो जाएगा, अब देखिए यहाँ पर हमारा सेक्टर है, सबसे पहले हम लोग एरिया ऑफ रिंग फाइंड कर लेते हैं, दैट इज 22/7 और r square minus r square हो जाएगा, जो कि हो जाएगा 64 और माइनस 25, तो ये हो जाएगा 39, 39 पाई। चलिए मेरा आ गया रिंग एरिया का रिंग आ गया, सॉरी रिंग का एरिया आ गया 39 पाई। अब हम लोग क्या करते हैं ना, हम लोग फाइंड कर लेते हैं ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये वाला पोर्शन हम लोग फाइंड कर लेते हैं, जैसा कि आप लोग को हम यहाँ पर दिखाएं ये वाला पोर्शन, ठीक है, इसको फाइंड कर लेते हैं। तो इसको फाइंड करने का तरीका क्या है भाई, फॉर्मूला लगाएंगे हम लोग पाई आर स्क्वायर थीटा वाला, तो पाई थीटा तो रहेगा बट इसमें r square minus r square चला जाएगा और बाई नीचे कितना रह जाएगा, 360 रह जाएगा। तो इसको पाई रख लेते हैं, थीटा के जगह पर हमारा कितना जाएगा, 60 डिग्री दिया हुआ है, और r square minus r square हम लोग 39 पाई यूज़ करके लेके, सॉरी 39 पाई नहीं लाए हैं, 39 लाए हैं, ठीक है, r square minus r square और बाई 360 हो गया, तो छः छः के छत्तीस हो गया, ये कितना आ गया उनचालीस पाई बाई सिक्स आ गया। 13 से काट सकते हैं, 3 से तीन दूना छः, तेरह तिया, तीन दूना छः, तेरह तिया उनचालीस, यानी कि 13 पाई बाई टू आ गया, ठीक है, 13 पाई बाई टू आ गया। अब हम लोग को क्या करना है, पूरा में से इसको घटा देना है। तो पूरा हम लोग कितना लाए थे, 39 पाई लाए थे, और इसको 13 पाई माइनस टू हम लोग घटा देंगे, तो 39, आ, इसको हम लोग कर देते हैं बाई वन, तो कितना हो जाएगा, टू एलसीएम आ जाएगा, उनचालीस दूना अठहत्तर पाई होता है और माइनस हो जाएगा यहाँ थर्टीन पाई, पाँच तीन आठ हो जाएगा और सात में से एक गया छः, छः sixty five pi by two. क्या हमारा आंसर है सिक्सटी फाइव बाई टू? यहाँ पर आंसर है, ठीक है, देख रहे हैं ऐसा ही आंसर आएगा। तो क्वेश्चन डायग्राम में थोड़ा सा मिस्टेक है, उसको पूरा नहीं रंगना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। The radius of circle is 20 centimeter. It is divided into four parts of equal area by drawing three concentric circles. मतलब ऐसा बना हुआ है डायग्राम, ठीक है, एक सर्कल है, फिर दो सर्कल है, फिर तीन सर्कल है, है ना, ऐसा सर्कल बना हुआ और एक ठो और है, चलिए हम अंदर बीच में बनाते हैं और सबका स-, स-, ये है सेंटर, ठीक। और इसको चार पार्ट, चारों जो है इक्वल पार्ट में, it is divided into four parts of equal area. देखिए यहाँ पर लिखा हुआ four parts of equal area, drawing a three concentric circle inside it, then the radius of the largest of the three concentric circle. मतलब ये कहा जा रहा है, अगर यहाँ ड्रॉ करते हैं हम लोग तो यहाँ से यहाँ का, ठीक है, और यहाँ से यहाँ का अगर हम एरिया निकाल के घटा देते हैं तो मेरा क्या हो जाएगा, ये वाला फाइंड हो जाएगा, है ना, ये वाला फाइंड हो जाएगा। बस हमको वही फाइंड करना है। चलिए तो हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो अगर बाहर वाला का फाइंड करते हैं तो कितना हो जाएगा, और बाहर वाला का हमको पता भी नहीं है, तो पाई है ट्वेंटी स्क्वायर और माइनस इसको मान लेते हैं हम लोग एक्स, तो एक्स स्क्वायर हो गया छोटा वाला का, इज इक्वल टू चार इक्वल पार्ट्स में है तो वन बाई फोर और इंटू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, तो पाई और इंटू ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी तो मेरा क्वेश्चन में दिया हुआ ही है। चलिए तो चार पच्चीस बीस हो गया, यहाँ से पाई से पाई कैंसिल हो गया, यहाँ चार सौ और माइनस एक्स स्क्वायर हो गया और यहाँ पर बीस पच्चीस सौ हो गया, ठीक है। तो इधर आ जाता है तो तीन सौ हो गया, तीन सौ इज इक्वल टू कितना हो गया, एक्स स्क्वायर हो गया, तो एक्स के जगह पर कितना आ गया, हंड्रेड रूट थ्री हो जाएगा, सौ और तिया तीन सौ है कहीं question, hundred root ten root three, sorry ten root three आएगा ना, हम हंड्रेड रूट थ्री लिख दिए हैं। एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, तीन गुना सौ रहेगा और ये रूट में जाएगा ना, तो तीन और इंटू हो जाएगा रूट थ्री और इंटू दस हो जाएगा, यानी कि दस रूट थ्री मेरा आंसर हो जाएगा। तो हमारा आंसर कौन सा हो गया, दस रूट थ्री, ये वाला फोर्टी का बी, ठीक है। चलिए भाई अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। 41, 41 क्या बोल रहा है, the area of a sector whose perimeter is 4 times its radius R unit. Area of sector यानी कि रेडियस मेरा आर दिया हुआ है, ठीक है, रेडियस मेरा आर दिया हुआ है, पेरीमीटर कितना हो जाएगा, फोर आर हो जाएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो, तो टू आर फार्मूला के बेसिस पर अगर चल जाते हैं तो एरिया ऑफ सेक्टर तो कितना हो जाएगा, whose perimeter is four times, four times its area, तो टू आर और plus two pi r theta by three sixty और is equal to four R. ये हो गया फॉर्मूला हमारा बन गया, क्रिएट हो गया। तो अब यहाँ से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, कितना हो जाएगा, हम्म, टू आर क्वेश्चन क्या बोल रहा था, the area of sector whose perimeter is four times, तो पेरीमीटर हो गया टू आर प्लस इतना, perimeter of four times of its radius. ये ऐसे कैसे हो गया, ये नहीं होगा ना, इसमें कुछ गड़बड़ क्वेश्चन में। एक second, the area of a sector whose perimeter is four times its radius, perimeter is four times is radius, ठीक है भाई, फोर टाइम्स इज रेडियस हो गया। तो पेरीमीटर का फॉर्मूला कितना होगा भाई, सेक्टर का पेरीमीटर, सेक्टर का पेरीमीटर कितना हो जाएगा टू आर, सॉरी यहाँ पर लिख लेते हैं, सेक्टर का पेरीमीटर हो जाएगा हमारा टू आर और plus two pi r theta और बाई थ्री सिक्सटी और इज इक्वल टू, इधर तो मेरा फोर आर है ही, तो यहाँ पर हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, टू आर घटा देंगे तो two pi r theta by three sixty और इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टू आर. देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, आर से आर कैंसिल हो गया, तो pi theta is by three sixty is equal to one हो रहा है। हमसे पूछा जा रहा है एरिया, तो एरिया क्या होता है pi r square theta by three sixty, तो pi theta by three sixty के जगह पर कितना है, आ, एरिया इज इक्वल टू इतना होता है, तो pi theta by three sixty के जगह पर हो जाएगा मेरा वन और इंटू आर स्क्वायर, यानी कि एरिया इज इक्वल टू कितना आ जाएगा आर स्क्वायर, आर स्क्वायर है, है। थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था ये, चलिए सॉल्व करते हैं next. If a chord of a circle of radius 28 centimeter makes an angle of 90 degree at the center, 90 degree center पर बन रहा है, ठीक है, मान लेते हैं यहाँ पर ये ऐसे 90 डिग्री बना रहा है, ये 28 है और ये भी 28 है, ठीक है। हम लोग को सॉल्व करना क्या है भाई, the area of the major segment, major segment का एरिया फाइंड करना है, यानी कि ये, ये तो माइनर है, तो हम लोग को ये पीला, सॉरी क्या हो रहा है, हाँ ये वाला नहीं फाइंड करना है, इसके अलावा जो है वो, तो हम लोग क्या करेंगे सर्कल के एरिया में से माइनर सेगमेंट को घटा देंगे। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे हम लोग, सबसे पहले हम लोग फाइंड कर लेते हैं क्या भाई, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट है ना, तो यहाँ पर 90 डिग्री है तो मेरा काम भी आसान हो जाएगा। तो pi r square theta by three sixty और minus one by two into twenty eight और इंटू ट्वेंटी एट, ठीक है। तो पाई के जगह पर पाई रख देते हैं, आर के जगह पर अट्ठाईस गुना अट्ठाईस, अट्ठाईस गुना अट्ठाईस काटने के लिए आसान हो जाएगा इसलिए तोड़ के ही रखते हैं। थीटा मेरा 90 है बाई थ्री सिक्सटी है और माइनस इसको काट देते हैं तो चौदह गुना अट्ठाईस हो जाएगा, तो अट्ठाईस इसको भी कर देते हैं और सात गुना दो कर देते हैं ताकि कॉमन निकाल पाए। नौ चौके छत्तीस हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, ठीक है। देखिए अट्ठाईस और सात कॉमन आ जा रहा है, तो अट्ठाईस गुना सात कॉमन आ गया, बच गया इसमें पाई और इसमें बच गया टू, ये हो गया हमारा एक सौ छियानवे और ये हो गया पाई माइनस टू, ठीक है। ये हो गया हमारा क्या, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट। तो मेजर सेगमेंट को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, ट्रायंगल का सॉरी सर्कल का एरिया में से इसको हम लोग घटा देंगे। तो सर्कल का एरिया में तो, तो आ जाएगा अट्ठाईस गुना अट्ठाईस है तो सात सौ चौरासी हो जाता है और पाई, और इसमें से माइनस कर रहे हैं हम लोग one ninety six pi minus two, ठीक है। चलिए भाई, तो अब अगर सॉल्व करने के लिए चलें तो कितना हो जाएगा, सात सौ चौरासी यहाँ पर हो जाएगा पाई और माइनस वन नाइन्टी सिक्स पाई और माइनस माइनस प्लस एक सौ छियानवे और को दो से गुना कर देंगे तो तीन सौ बानवे आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं तो पाँच सौ अट्ठासी पाई, पाँच सौ अट्ठासी पाई और प्लस तीन सौ बानवे, इसको अगर काट देते हैं, पाई के जगह पर हटा देते हैं इसको, पाई को हटा देते हैं ना, इस पाई को हटा कर हम लोग क्या कर देते हैं, into twenty two by seven use कर लेते हैं। सात से काटेंगे तो ये चौरासी बार में कट जाएगा, तो बचेगा कितना भाई, तो चौरासी गुना बाईस और प्लस तीन सौ बानवे, तो चौरासी गुना बाईस होता है अट्ठारह सौ अड़तालीस और प्लस तीन सौ बानवे, जोड़ के आ जाएगा हमारा बाईस सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। है कहीं ऑप्शन? है डी नंबर। ये भी था लेंदी, थोड़ा सा हो जाता है कोई कोई क्वेश्चन। चलिए समझ में आ गया, समझ में आ गया। इसको एक बार फिर से बनाएंगे, सब अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछ लेगा ना आप लोगों को फंसा देगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है हमारा 43। 43 क्वेश्चन नंबर क्या बोल रहा है, if area of circle inscribed in an equilateral triangle is 48 pi, area दिया हुआ है तो हम लोग एरिया को निकाल लेते हैं। Pi r square is equal to 48 pi है, तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, तो आर बराबर फोर रूट थ्री आ गया, ठीक है। ऐसा ट्रायंगल है और बीच में बना हुआ है, तो हम लोग ऐसे ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो इसका ये, इसका ये, इसका ये, तो अगर एक ट्रायंगल का एरिया निकालना है तो one by two into base into height लगा सकते हैं हम लोग। तो root three by four A square हो जाएगा एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, और three into one by two into base into height, तो बेस हम निकाल चुके हैं कितना, फोर रूट थ्री जो कि मेरा आ गया है, सॉरी हाइट निकाल चुके हैं, और बेस तो हम लोग ए माने ही है इक्विलेटरल ट्रायंगल का साइड। चलिए तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, टू टू जा फोर कैंसिल हो गया, ए से एक ए कैंसिल हो गया, इधर बच गया तीन दूना छः और इधर बच गया ए, तो ए इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, चार तिया बारह दूना चौबीस, ए इज इक्वल टू चौबीस हो गया, तो पेरीमीटर इज इक्वल टू चौबीस गुना तीन बहत्तर आ जाएगा। है भाई, सी नंबर भी आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, The hour hand of a clock is six centimetre long, hour hand दिया हुआ छः centimetre, the area swept by the between 11:20 to 11:55। देखिए 11:55 बोल रहा है और फिर 11:20 है, अगर घटाते हैं तो तीन दो पाँच पैंतीस मिनट आता है। तो 35 मिनट में कितना डिग्री होगा, तो एक मिनट में कितना होता है, जैसे 60 मिनट में 360 डिग्री होता है तो एक मिनट में 6 डिग्री हो गया, तो 35 मिनट में कितना होगा, 35 गुना छः, छः पच्चीस तीस के शून्य, छः अठारह और तीन इक्कीस, दो सौ दस डिग्री हो गया। अब इसी से हमको एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड कर देना है, तो पाई आर स्क्वायर थीटा और बाई थ्री सिक्सटी, तो पाई में तो नहीं लाना है, तो 22 और गुना आर के जगह पर हमारा कितना हो जाएगा 6 सेंटीमीटर, छः गुना छः, थीटा इज इक्वल टू दो सौ दस और बाईस सात और गुना तीन सौ साठ है, जीरो से जीरो कट गया, सात तिया इक्कीस कट जाता है, छः छक्के छत्तीस कट जाता है, छः और छः कट जाता है, बाईस तिया छियासठ सेंटीमीटर स्क्वायर। आंसर में नहीं है, इसका आंसर 66 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं 45। 45 के लिए हम ऑलरेडी डायग्राम यहाँ पर बना चुके हैं, तो आप लोग क्या कीजिएगा ना, आप लोग ध्यान दीजिएगा 45 के लिए। ठीक है, इसको एक सेकेंड, हाँ 45 के लिए आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ऑलरेडी डायग्राम बना हुआ है। ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है A B C D is a square of sides 4 centimetre, A B C D एक स्क्वायर बना दिए हैं 4 सेंटीमीटर का। If E is a point in the interior of the square, E कहीं पर पॉइंट है जो इंटीरियर ऑफ द स्क्वायर में, such that C E D, C E D is equilateral triangle, मिला दिए हैं इसको, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। The area of A C E, A C E का एरिया हमसे पूछा जा रहा है। अब देखिए सबसे पहले डायग्राम में चलते हैं। देखिए ये मेरा, हम इसको क्या किए, डायगोनल कर दिए, और ये मेरा क्या है, इक्विलेटरल है, इसका मतलब 60 60 60 सब होगा। अब डायगोनल है और एक दूसरे, और डायगोनल क्या करता है, अपोजिट एंगल को बाइसेक्ट करता है स्क्वायर में, तो ये पूरा 90 है, इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक 45, तो ये वाला एंगल कितना हो गया, 15 डिग्री हो गया। ये वाला साइड कितना है भाई, 4, क्योंकि इसी के बराबर है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, 4 हो गया। ठीक है, हम क्या किए हैं, एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन कर दिए हैं यहाँ पर 90 डिग्री बनाकर। ठीक है, यहाँ पर 90 डिग्री, और हम लोग थोड़ा सा यूज़ कर लेंगे कुछ फॉर्म का, कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रिलेशंस का। क्या फॉर्म, क्या हम लोग यूज़ करेंगे, सो आप लोग को समझना है। देखिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए इस ट्रायंगल में चलते हैं, ई एफ, सॉरी इससे लिख दिए हम, हाँ, इसमें चलते हैं ई एफ और ये इक्वल, ये हमारा राइट, सॉरी ये वाला नहीं, ये वाला, ये राइट ट्रायंगल है। ठीक है, ये वाला देखिए ये राइट ट्रायंगल है। अब इसी ट्रायंगल में हम लोग को चलना है। इसमें हम लोग क्या करते हैं ना, साइन 90 का वैल्यू अप्लाई करते हैं, साइन 90 नहीं सॉरी साइन 15 अलाउ करते हैं। ठीक है, तो साइन 15, साइन 15 का वैल्यू तो नहीं है बट क्वेश्चंस का डिमांड है इसलिए हम बता देंगे आप लोगों को। साइन 15 इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर बाई बेस, यानी कि uh, नहीं सॉरी हम्म, क्या बोलते हैं, E F, perpendicular by hypotenuse, E F by E C, E F by E C लिखेंगे तो ई एफ हमारा कितना है भाई, कुछ नहीं दिया हुआ, हमको ई एफ फाइंड कर लेना है, और ई सी है हमारा चार। साइन फिफ्टीन का वैल्यू होता है, याद रखिएगा, root three minus one by two root two, और इधर मेरा हो गया ई एफ और बाई फोर। अब ई एफ को अगर हम लोग निकालते हैं तो ई एफ का वैल्यू हमारा आ जाएगा, ये आप लोग भी निकाल सकते हो, आसान है, गुना कर देना क्रॉस मल्टीप्लाई, तो हमारा आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन और रूट टू। ये आ गया हमारा ई एफ का वैल्यू। अब देखिए इस ट्रायंगल का एरिया निकालना आसान हो गया क्योंकि बेस हमको पता है डायगोनल वाला और हाइट मेरा इतना आ चुका है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, बेस हमारा एरिया इजकल टू यहाँ निकाल लेते हैं, एरिया इजकल टू कितना हो जाएगा वन बाई टू, बेस हम लोग को पता है दैट इज कितना रूट टू इंटू फोर, यानी कि फोर रूट टू, क्योंकि रूट टू इंटू साइड होता है, और, और ये क्या बोलते हैं, हाँ अभी जो हम लोग फाइंड किए हाइट जाके रूट थ्री माइनस वन और रूट टू। अब देखिए क्या क्या कट रहा है, टू टू जा फोर हो गया, root two into root two two हो गया, टू टू जा फोर हो गया, four root three minus one, four root three minus one, ये आ गया हमारा आंसर। तो ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन था, इसको आप अच्छे से सॉल्व कीजिएगा, देखिएगा, डायग्राम को समझिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसको मिटा दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है forty seven, question number forty six है, sorry. The area of circular path of uniform width H surrounding a circular region of radius R is forty six number, ठीक है। अब देखिए आसान है, इसमें विड्थ दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए ऐसा है, एक ऐसा ट्रायंगल सर्कल बना हुआ है और एक ऐसा सर्कल बना हुआ है, यहाँ आर दिया हुआ है और इसका विड्थ एच है, ठीक है। हमको क्या फाइंड करना है, the area of the circular path. तो बस फॉर्मूला तो मेरा वही चला जाएगा, बड़ा बड़ा वाला के लिए क्या हो जाएगा, आर प्लस एस हो जाएगा, और छोटा वाला के लिए तो आर तो मेरा है ही, तो पाई आर प्लस एच का होल स्क्वायर और माइनस कितना हो जाएगा आर का स्क्वायर, तो pi R square plus H square plus two R H और minus R square, R square R square cancel हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा पाई, यहाँ एच स्क्वायर और plus two R H, H common आ जाएगा तो एच पाई हो गया, तो यहाँ बच जाएगा हमारा एच और प्लस टू आर, तो H pi H plus two R, H pi H H plus two R, pi H H plus two R, तो हमारा आंसर बी हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ कुछ क्वेश्चन बड़ा आसानी से बन जाएगा, कुछ कुछ क्वेश्चन जो है ना वो थोड़ा आपको टाइम ले लेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बनाते हैं question number 47। Question number 47 क्या है, if A B is a chord of length five root three centimetre of a circle with centre O and radius five centimetre, then area of the sector O A B. देखिए ये भी थोड़ा सा ट्रिकी है, एक सर्कल है, कॉर्ड का लेंथ दिया हुआ है फाइव रूट थ्री, कॉर्ड का लेंथ दिया हुआ है, यहाँ से हम परपेंडिकुलर डाल देते हैं तो ये वाला मेरा हो जाएगा five root three by two और ये वाला हो जाएगा five root three by two, ठीक है। और हमारा एंगल कितना दे रहा है, कुछ बोल रहा है? नहीं बोल रहा है। फाइव रूट थ्री दिया हुआ है, हम लोग को एंगल फाइंड करना पड़ेगा या तो फिर दूसरे तरीके से सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए, रेडियस तो दिया हुआ है फाइव सेंटीमीटर, यहाँ भी फाइव है, यहाँ पर भी फाइव है, ये क्लियर है। हम लोग क्या करते हैं ना, देखिए यहाँ पर 90 डिग्री बनाए हैं तो हम लोग साइन थीटा का वैल्यू लेके चलते हैं। Sine theta is equal to कितना हो जाएगा, इतना बाई इतना, ये हमको फाइंड करना जरूरी है। यानी कि अगर मान लें यहाँ पर नाम दे देते हैं ओ और ए, तो ओ ए फाइंड करना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, और फिर थीटा भी फाइंड करना ज़रूरी हो जाएगा। लेकिन हम लोग को फाइंड क्या करना था, area of the sector O A B, नहीं नहीं नहीं, तो नाम चेंज करना पड़ेगा ना, ओ ए बी, ये हमको सेक्टर फाइंड करना है ना। चलिए, तो सबसे पहले साइन थीटा चलते हैं। Sine theta is equal to कितना हो जाएगा, आ, हमारा हो जाएगा फाइव, ये मेरा बेस है और ये मेरा हाइपोटेनस है, तो कर्ण हो जाएगा ये परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, तो ये हो जाएगा हमारा फाइव रूट थ्री और by two into five ten, तो फाइव टू जा ten, root three by two, तो sine theta is equal to root three by two, तो थीटा इज इक्वल टू मेरा सिक्सटी तो आ गया। चलिए, मेरा थीटा इज इक्वल टू कितना आ गया, ये वाला जो वैल्यू है ना वो सिक्सटी डिग्री आ गया, तो ये सिक्सटी, तो ये वाला भी पूरा सिक्सटी, तो टोटल कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री। तो अब हम लोग डायरेक्टली पुट कर सकते हैं, लेकिन हम लोग को फाइंड करना है O A B, sixty, pi r square theta निकालते हैं, pi r square theta by three sixty, तो बाईस बटा सात हो गया। आर का वैल्यू तो हमको पाँच गुना पाँच मिला हुआ है और यहाँ पर गुना तीन सौ साठ तो होगा ही, और थीटा के जगह पर हम लोग फाइंड किए हैं कितना, साठ और साठ एक सौ बीस, बारह तिया छत्तीस हो गया, ठीक है। ये हो गया कितना, पाँच पच्चीस पच्चीस और तीन, पच्चीस बटा तीन पाई है कहीं है, तो आंसर तो आ ही गया मेरा, ठीक है। हम लोग छोटा ट्रायंगल को सॉल्व किए, उससे थीटा फाइंड किया और थीटा के थ्रू पूरा सेक्टर का एंगल फाइंड किया और सेक्टर का एंगल फाइंड करके फिर pi r square theta by three sixty लगा दिए। चलिए, क्वेश्चन अच्छा अच्छा है बुक में। Next question, the area of a circle whose area and circumference are numerically equal is, ये तो ऑलरेडी क्वेश्चंस बना हुआ था। Two pi r is equal to pi r square, एक से एक कट गया, पाई से पाई कट गया, two is r is equal to two आ गया। तो हमको बताना है एरिया ऑफ सर्कल, तो पाई आर स्क्वायर, तो दो दूना चार पाई, चार पाई, चार पाई। <laughs> Next question, if an arc of circle of radius 14 centimeter subtend an angle of 45 degree at the center of the circle, ठीक है, आर्क का लेंथ दिया हुआ है, ये है हमारा 45, ये वाला लेंथ दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक का, ये 45, सॉरी 45 नहीं, कितना दिया हुआ है, आ, 14 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर, ठीक है। देन इट इज अ, अब हमको बताना है कि ये क्या है, minor arc of length 11 centimetre, major arc, ये सबसे कंडीशन है। तो पहले इसको सॉल्व ही कर लेते हैं ना, सॉल्व करने के बाद पता ही चल जाएगा हम लोगों को, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या होता है, two pi r theta by three sixty, तो कितना हो जाएगा, दो गुना बाईस गुना आर के जगह पर मेरा कितना जाएगा, आर के जगह पर मेरा रेडियस दिया हुआ है 14, वो तेरी ये नहीं है तो ये है मेरा 14 ना, चलो तो 14 और इंटू 45 डिग्री है और बाई कितना हो जाएगा 360, इतना ही हो जाएगा। और एक तो सेवन तो मेरा है ही, सात दूना चौदह हो गया, आ, दो से दो से काट देते हैं इसको 180 बार में, दो से काट देते हैं 90 बार में, 45 से ये दो बार में, दो से ये 11 बार में, तो आ गया कितना 11। तो ये माइनर आर्क ऑफ लेंथ है 11 सेंटीमीटर का। आंसर हो गया मेरा यहीं पर ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्दी हो गया है। Next question, if the sum of the areas of two circles with radii r1 and r2 is equal to the area of the circle of radius r, then ये तो आसान है, मतलब r का square is equal to r one का स्क्वायर प्लस आर टू का स्क्वायर है, यही तो होगा ना, यही तो फॉर्मूला हम लोग पढ़ते हैं एरिया से रिलेटेड। तो हमारा B is the right answer. खत्म हो गया। तो ये हो गया ये चैप्टर का पूरा का पूरा MCQ खत्म, ठीक है। आप इसको जाकर देखिए, एक बार दो बार देखिएगा। आप अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं साथ में तो आपके लिए बहुत ही आसान है, अच्छी बात है। और अगर नहीं किए तो आप इसको एक से दो बार भी वीडियो देख लीजिएगा ना, आपका पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी बनाने आना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो ये चैप्टर खत्म हो गया, ये पूरा का पूरा 50 क्वेश्चन हम सॉल्व कर दिए हैं। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, कुछ MCQ के साथ, ठीक है। तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you so much, take care, bye bye.